हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में बात करने वाला हूं epf account में ईमेल आईडी वेरीफाई कैसे करें। यहां पर देखिए वेरीफाइड है। यदि आपका ईमेल आईडी वेरीफाइड नहीं है, आपके ईमेल आईडी पर नोटिफिकेशन किसी भी प्रकार के जरूरी मैसेज प्राप्त नहीं होता है, तो आसानी से ईमेल आईडी को वेरीफाइड कर सकते हैं। epf account में लॉगिन करने के लिए आपके पास uan number और पासवर्ड होना चाहिए। तो चलिए बढ़ते हैं, कैसे लॉगिन करेंगे पूरी प्रोसीजर आपको इस वीडियो में बताऊँगा। सबसे पहले आपको गूगल में टाइप करना है E P F O. E P F O search कर देना है। आपके सामने वेबसाइट इस तरह का खुल जाएगा। पहले वाला लिंक पर आपको क्लिक करना है। सबसे पहला रिजल्ट यहाँ पर दिखाई देगा, इस लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर आप पहुँच जाएंगे। वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पर देखिए के वाई सी अपडेशन दिया हुआ है, मेंबर, इस पर क्लिक कर देना है। इसको क्लोज कर देंगे। यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करके यहाँ पर आपको uan number, password, captcha दर्ज करके लॉगिन कर देना है। यदि आप पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं फॉरगेट, तो इस वीडियो को देखिए, इस वीडियो में पूरी जानकारी बताई गई है। दोस्तों यहाँ पर देखिए अकाउंट में लॉगिन हो चुका हूँ। लॉगिन होने के बाद आपको क्लिक करना है मैनेज पर। मैनेज पर क्लिक करने के बाद कॉन्टैक्ट डिटेल्स पर क्लिक करना है। आपके सामने इस तरह का इंटरफेस दिखाई देता है। आपको यहाँ पर ईमेल आईडी वेरीफाई करना है तो वेरीफाई कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए चेंज ईमेल आईडी लिखा हुआ है, तो आप यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं। हमें इसी ईमेल आईडी को वेरीफाई करना है, तो यहाँ पर देखिए नॉट वेरीफाइड है। यहाँ पर वेरीफाई के मैं बटन पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा लोडिंग लिया और यहाँ पर देखिए इंटर पिन नंबर यहाँ पर दर्ज करने के लिए कहा जा रहा है। आपके पंजीकृत ईमेल आईडी पर एक ओटीपी गया होगा, इस बॉक्स में दर्ज करना है। पिन को मैं इस बॉक्स में दर्ज कर देता हूँ। पिन को दर्ज करने के बाद सेव चेंजेज के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर मैं सेव चेंजेज के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर देखिए email ID updated successfully, email ID यहाँ पर वेरीफाई हो चुका है। ईमेल पर मैसेज भी आ चुका है। इस तरह से आसानी से ईमेल आईडी को वेरीफाई कर सकते हैं। यही प्रोसेस है वेरीफाई करने का। इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो संबंधित कोई भी सवाल हो, सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में बताएं। इसी तरह से लेटेस्ट अपडेट प्राप्त करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।